Swatantryaveer Savarkar जी ने चीन के बारे में, पाकिस्तान के बारे में, वो तो इतना भी कहते थे कि tibet एक बफर स्टेट है, उसको मत गवाइए, लेकिन Nehru सरकार को वो बार बार बताते रहे ये सब चीज़ें, लेकिन उनकी बातें मानी नहीं गई। वो तो ये भी कहते थे कि इसराइल अपना मित्र होना चाहिए।
करेक्ट। हाँ।
ये चीज़ें अगर उस वक्त मान ली जाती तो आपको क्या लगता है आज देश की हालत कैसे होती?
मैं कहता हूँ पता नहीं कैसे हो गया, मतलब हमारे नेता ये चीप पॉपुलैरिटी के चक्कर में भाई इंटरनेशनल फेम पहले चाहिए, you first become national then you think of become international. आप बांडुंग कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, यासर से मिल रहे हैं, नासिर अराफ, नासिर इजिप्ट के और टीटो से मिल रहे हैं, बांडुंग, ये बस जलसे से क्या होता है? ठीक है, आपने भाखड़ा डैम बनाया, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की, पर स्ट्रेटेजिक थिंकिंग, डिफेंस थिंकिंग, अभी आप ये शॉकिंग है सुनना, आपने सुना है, सुना होगा। उस टाइम तो ये कहते थे अब तो देश आज़ाद हो गया है, अब तो आर्मी की जरूरत भी नहीं है, ये भी सुना होगा आपने। मतलब बताइए, ये वीर सावरकर जी के जैसा आदमी या कोई मराठा लीडर जो जो पाकिस्तान, जो पा, पानीपत तक गए हैं यहाँ से, जो संगठन जानते हैं, जो युद्ध जानते हैं, जो रियल पॉलिटिक्स जानते हैं, कोई ऐसा कहेगा नहीं। ये ऊपर से अंग्रेज़ों का बिठाया हुआ जो भी तंत्र था, कांग्रेस कब बनी? ए ओ ह्यूम ने बनाई 1885 में। हम तो पढ़ते हैं इतिहास, समझ नहीं आता है। अरे कांग्रेस बनाई ए ओ ह्यूम ने, वो हमें राज कर रही है। फिर आप कहते हैं हमने देश के लिए कुर्बानी दी। Subhash Chandra Bose को आपने किनारे लगा दिया, वो अपने गर्दन गर्दन कटवाने वाला था। खुद वो कहते हैं अंग्रेज, हमने आज़ादी भैया आपके दांडी मार्च और सत्याग्रह से नहीं दी है, हमको पता है कल थप्पड़ मोटा हमारे पे पड़ेगा। जापान से जाके मिल गए Subhash Chandra Bose, तो जापान से मिल के आपको दबा रहे हैं। और इधर इधर क्या कहते हैं, वॉर के टाइम कोऑपरेट करो, you cooperate with the enemy, cooperate with the British, हमारे फौजी मरने चाहिए वॉर में, जाने दो, सेवा करो। आए मुझे ये कहता नहीं कैसे कहाँ तक भ्रष्ट हो गया है अपनी पावर के लिए, पर्सनल महिमा मंडल के लिए। तो कितनी अच्छी अच्छी बातें वीर सावरकर जी ने कही, जो दुनिया देख के बैठे हैं, जेल में गए और असल में यातना सही, उसको दरकिनार करके पूरे देश भुगत रहा है।